देश में 4 अप्रैल से शुरू होने वाली पांचवी बोर्ड परीक्षाओं के प्रवेश पत्र अपडेट नहीं होने से विद्यार्थियों और उनके परिजन परेशान हैं। पोर्टल पर प्रवेश पत्र अपडेट नहीं होने से यह परेशानी बढ़ गई है। टाइम टेबल में 10 अप्रैल को होने वाली भाषा की परीक्षा में उर्दू विषय की परीक्षा सिर्फ मदरसों तक ही सीमित बताई गई है। Rajasthan उर्दू शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष अमीन कायम खानी ने बताया कि उर्दू विषय को पहले मदरसों तक ही सीमित किया गया था, इसे सरकारी और गैर स्कूलों के परीक्षा में शामिल नहीं किया गया था। जब इस मामले को विभाग और सरकार को अवगत कराया गया तो सरकार ने इसका संशोधित टाइम टेबल तो जारी कर दिया, लेकिन विभाग ने अब तक प्रवेश पत्रों को अपडेट नहीं किया है। इससे अल्पसंख्यक समुदाय के बच्चे परेशान हो चुके हैं और विभाग को इसे तुरंत ही अपडेट कराना चाहिए।
देखिए, पांचवी बोर्ड का जो जिला स्तर के ऊपर बोर्ड की परीक्षा हो रही है, उस परीक्षा के अंदर Rajasthan के अंदर उर्दू, सिंधी, पंजाबी और गुजराती जो लैंग्वेजेज है वो अकलियती ज़बान का दर्जा हासिल लैंग्वेजेज है। पाँच पांचवी बोर्ड की परीक्षा के अंदर जो 10 अप्रैल को एग्जाम होने जा रहा है, उसके अंदर संस्कृत की स्कूलों में जो संस्कृत का पर्चा हो रहा है, उर्दू को सिर्फ मदरसों तक ही महदूद कर दिया था और साथ में सिंधी लैंग्वेज भी सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में हो रही है। हमने इसको लेकर के 13 मार्च को मुख्यमंत्री कार्यालय में संपर्क किया था, हमने बाकायदा हमारा ज्ञापन दिया था और मुख्यमंत्री कार्यालय ने त्वरित उसके ऊपर एक्शन लेते हुए 13 तारीख को ही संशोधित आदेश भी जारी करवा दिया था कि जो पांचवी बोर्ड का उर्दू का पर्चा है वो मदरसों के बच्चों तक ही नहीं बल्कि सरकारी और गैर सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी परीक्षा में शामिल किया जाएगा। संशोधित आदेश डायरेक्टर ने इसकी अनुपालना में जारी कर दिया गया। लेकिन आज 22 मार्च को जब भी बच्चों के पेरेंट्स और बच्चे जो उसको प्रवेश पत्र को डाउनलोड कर रहे हैं, उसका प्रिंट आउट ले रहे हैं, तो उसके अंदर वही पुराना जो है कि उर्दू ओनली फॉर मदरसा ही आ रहा है। इससे अभिभावक और स्टूडेंट्स।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।